हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। मंगल का गोचर नीच राशि कर्क में और चार राशि चार लग्न वालों का विवाह रिश्ता नब्बे दिनों तक चलेगा। यह योग इसमें पक्का होने का पूरा योग बनता है। तो चार राशियाँ कौन सी है और वही चार लग्न भी हैं, तो इस बारे में आज जानेंगे। और मंगल का गोचर, अब मंगल कर्क राशि पर गोचर करेगा तो कर्क राशि पर मंगल जीरो से 28 डिग्री तक नीच का रहता है। नीच का होने के बाद भी इन चार राशि वालों के लिए यह शुभ फल दे सकता है। विवाह के मामले में अगर कहीं से रिश्ता आ रहा है तो थोड़ा सा ध्यान जरूर दें। कुछ सावधानियां भी है, उसके बारे में भी बताऊंगा, पूरा वीडियो ध्यान से देखें। तो मंगल अब कर्क राशि पर गोचर प्रारंभ करने वाला है। गोचर अर्थात वर्तमान में मंगल की आकाशीय स्थिति किस राशि पर है, वही गोचर कहलाता है। आपकी कुंडली में जन्म के समय मंगल कहीं पर भी हो सकता है, लेकिन अभी वर्तमान में उसकी स्थिति क्या है वही गोचर कहलाता है। अब यहाँ राशि का सीधा संबंध है जन्म राशि से, अर्थात चंद्र राशि से, तो आपको अपनी चंद्र राशि देखनी है। मंगल दिनांक 20 अक्टूबर को दिनांक 20 अक्टूबर को कर्क राशि पर प्रवेश करेगा, गोचर प्रारंभ करेगा और यह स्थिति लगभग 90 दिन या इससे एक दो दिन ज़्यादा तक यह योग चलेगा, 21 जनवरी 2025 तक। तो 20 अक्टूबर 2024 से लेकर 21 जनवरी 2025 तक यह योग गोचर मंगल चलेगा। इसमें हालांकि 6 दिसंबर के दिन यह वक्री भी रहेगा, लेकिन इन चार राशि वालों के लिए अच्छी स्थिति है, ध्यान देंगे। और कहीं से रिश्ता आ रहा है, ध्यान देने का मतलब क्या हुआ, कहीं बहुत सी बार प्रश्न आ रहा है कि ध्यान देने का क्या मतलब है। ध्यान देने का मतलब यह है कि आपका ध्यान यदि नौकरी पर है, पढ़ाई पर है या अन्य किसी और काम में है तो वहाँ से ध्यान थोड़ा सा हटाएं और विवाह की रुचि है तो विवाह पर भी ध्यान देवें। अगर विवाह में रुचि नहीं है तो कोई समस्या वाली बात ही नहीं है, लेकिन अगर विवाह की इच्छा है और वास्तव में आपकी शादी कहीं लेट योग तो नहीं कुंडली में, उसको भी ज़रूर देख लें, क्योंकि मैं कई बार वीडियो के माध्यम से बता चुका हूं कि बहुत से ऐसे योग होते हैं उनसे विवाह में देरी होती है, 35 साल 40 साल तक शादी नहीं हो पाती है, फिर परेशानियां बढ़ती है।
तो ये गोचर के जो छोटे छोटे योग हैं, इनको भी ध्यान में रखना होता है। अगर ये योग निकल रहे हैं और इसमें भी शादी का रिश्ता पक्का नहीं हो रहा है, तब तो पक्का है आपकी कुंडली में कहीं न कहीं सप्तम भाव बहुत बुरी स्थिति में है या पीड़ित स्थिति में है। तो 20 अक्टूबर से लेकर 21 जनवरी 2025 तक 20 अक्टूबर 24 से 21 जनवरी 2025 तक मंगल कर्क राशि पर गोचर करेगा। सबसे पहली राशि कौन सी है? इससे पहले एक बात और नोट कर लें। मंगल के बारे में कहा गया है कि मंगल जो है उसकी तीन दृष्टियाँ होती है, चौथी, सातवीं और आठवीं दृष्टि। जहाँ पर भी बैठता है वहाँ से वह चौथे घर को देखता है, जहाँ पर बैठेगा वहाँ से, और जहाँ पर बैठा है वहाँ से सातवें घर को देखेगा। उस भाव को भी गिनना पड़ेगा जहाँ पर मंगल बैठा हुआ है, और मंगल जहाँ बैठा हुआ है उस भाव से लेकर आठवें भाव तक गणना करें, आठवें भाव पर भी उसकी दृष्टि रहती है या आठवीं राशि पर भी दृष्टि रहती है, सीधा सा कहें तो। तो सबसे बड़ी बात यही है कि यहाँ पर मंगल का गोचर सूत्र क्या है, सप्तम भाव पर हो या सप्तम भाव पर मंगल की गोचर वाली स्थिति से कोई दृष्टि मंगल की सप्तम भाव पर हो, तो ऐसी स्थिति में विवाह का रिश्ता पक्का होने का पूरा योग बनता है। सबसे पहली राशि कौन सी है, कौन सा लग्न है? मेष राशि या मेष लग्न। यदि आपकी मेष राशि है या मेष राशि नहीं है, मेष लग्न की कुंडली है, ध्यान से सुने, लग्न में एक का अंक लिखा हुआ है या चंद्र कुंडली में एक का अंक लिखा हुआ है पहले भाव में, तो चंद्र कुंडली में है पहले भाव में तो मेष राशि होगी, और लग्न कुंडली में पहले भाव में एक का अंक है तो मेष लग्न होगा। और कुंडली में चंद्र कुंडली हो चाहे लग्न कुंडली हो, एक नंबर अंक पर चंद्रमा लिखा हुआ है तो मेष राशि होती है। तो मेष राशि और मेष लग्न वालों के लिए काफ़ी अच्छा समय है, ये नब्बे दिन लाभ उठाएँ, क्योंकि आपकी राशि से मंगल चौथा पड़ेगा। अब यहाँ सावधानी भी रखनी है, माँ के स्वास्थ्य पर ध्यान देवें, यात्राओं में सावधानी रखें, स्वास्थ्य पर ध्यान देवें थोड़ा सा। और कुटुंब में किसी प्रकार का छोटी छोटी बातों पर कलह हो रहा है तब भी मेष राशि वाले ध्यान जरूर दें, क्योंकि चौथा मंगल है। चौथा मंगल समस्याएँ भी देता है, लेकिन चौथे भाव में मंगल है, वह सप्तम भाव को चौथी दृष्टि से देख रहा है तुला राशि पर। मेष लग्न या मेष राशि की कुंडली है, मेष राशि चक्र है, तो सप्तम भाव में तुला राशि पर मंगल की दृष्टि है। तो कर्क सिंह कन्या तुला, मेष से सप्तम राशि तुला राशि है, तो मेष लग्न और मेष राशि वालों के लिए यहाँ विवाह का योग बनता है, क्योंकि मंगल की सप्तम स्थान पर दृष्टि है। लग्न है तो सप्तम भाव में, और चंद्र कुंडली है तब भी सप्तम भाव में मंगल की दृष्टि होने से यह समय विवाह के मामले में शुभ रहेगा।
कहीं पर भी अगर बातचीत करते हैं विवाह रिश्ते की तब भी लाभ वाली स्थिति है, और कहीं से रिश्ता आ रहा है ध्यान देंगे तब भी लाभ जरूर मिलेगा। लेकिन लग्नेश मंगल नीच का हो गया है, इसलिए स्वास्थ्य पर ध्यान देवें, माँ के स्वास्थ्य पर ध्यान देवें। कोई बड़ी खरीदारी कर रहे हैं तो भी थोड़ा सा ध्यान जरूर देवें। हाँ, नौकरी कामकाज में ठीक स्थिति है, आमदनी भी अच्छी रहेगी क्योंकि मंगल की दृष्टि अच्छी है दशम कर्म स्थान पर, तो नौकरी के भी योग बनते हैं इसमें। अगर नौकरी नहीं है तो प्रयास करें, नौकरी के भी योग बनेंगे। और लाभ के मामले में भी मेष राशि वालों के लिए यह मंगल अच्छा रहेगा क्योंकि लग्नेश की दृष्टि आय भवन पर है। अब अगली राशि कौन सी है? कर्क राशि। कर्क राशि या कर्क लग्न है तब भी इनके लिए काफ़ी अच्छा योग यहाँ पर दिख रहा है, क्योंकि लग्न में ही या आपकी राशि पर ही मंगल आ जाएगा। सप्तम दृष्टि से सप्तम भाव को देखेगा, चाहे चंद्र कुंडली हो चाहे लग्न कुंडली हो। मेष राशि मेष लग्न लग्न के अलावा जो कर्क राशि और कर्क लग्न है इनको भी लाभ मिलेगा। तो कर्क राशि वाले जितने भी जातक हैं या कर्क लग्न वाले जितने भी जातक हैं, उच्च की दृष्टि है सप्तम स्थान पर, विवाह का रिश्ता पक्का होने का पूरा योग इस समय में बन रहा है। लेकिन यदि आपकी कर्क लग्न की कुंडली है, सप्तम भाव में ही शनि मकर राशि पर बैठा हुआ, तो यहाँ विवाह में देरी होती है। या कर्क लग्न की कुंडली है, सप्तम का स्वामी शनि छठे भाव में बैठा हुआ धनु राशि पर, तो विवाह में देरी होती है। तो इन छोटे-छोटे योगों को भी देखना बहुत जरूरी है। और ऐसी स्थिति है तब तो इस मंगल के समय में इस मंगल का लाभ जरूर उठाएं। कहीं से रिश्ता आ रहा है तो वहाँ बातचीत जरूर करें, लाभ अवश्य मिलेगा। तो मंगल जब सप्तम भाव को देख रहा है तो योग अवश्य बनता है। तो कर्क राशि और कर्क लग्न वालों के लिए भी अच्छा योग यहाँ पर है। लेकिन अब आपकी जो लग्न है राशि पर ही मंगल है, तो ऐसी स्थिति में थोड़ा सा चिड़चिड़ापन स्वभाव पर ध्यान देवें, जल्दबाजी में कोई बात ना बोलें, कार्य क्षेत्र में भी ध्यान देवें, बातचीत वाणी पर थोड़ा सा संयम रखें, गुस्सा बिल्कुल ना करें और थोड़ा सा स्वास्थ्य पर भी ध्यान देवें। और व्यायाम करते हैं, शरीर पर थोड़ा सा ध्यान देते हैं, वैसे तो अच्छी स्थिति रहती है, योगा करते हैं अच्छी स्थिति रहती है, लेकिन व्यायाम करते समय कोई मशीनरी व्यायाम है तो ज़्यादा वजन उठा रहे हैं तब भी ध्यान ज़रूर इस समय में देवें। वाहन खरीदने का योग, मकान खरीदने का योग, ऐसे योग भी बनेंगे। अच्छी स्थिति तो मंगल से यहाँ पर है ही, लेकिन थोड़ा स्वभाव पे और स्वास्थ्य पर हल्का ध्यान देवें। अगली राशि कौन सी है? सिंह राशि। आपकी राशि से मंगल इन नब्बे दिनों में बारहवें भाव में रहेगा और लग्न है सिंह लग्न, तब भी बारहवें भाव में रहेगा और अपनी आठवीं दृष्टि से सप्तम भाव को देखेगा। तो ऐसी स्थिति में इस समय में अगर सिंह राशि है, सिंह लग्न है, तो विवाह का रिश्ता पक्का होने का पूरा योग बनता है। लेकिन खर्च पर नियंत्रण रखें, दूर यात्रा कर रहे हैं तो सावधानी रखें, और अगर कोई पहले से ही बीमारी चल रही है या खाने पीने पर ध्यान नहीं देते हैं तो यहाँ स्वास्थ्य में नरमी का योग अवश्य बनता दिख रहा है। तो सिंह राशि वालों का बारहवां मंगल रहेगा। स्वास्थ्य पर ध्यान देवें, खर्च पर ध्यान देवें, मित्रों से दूरी बनाए रखें, गलत मित्रों की संगति इन नब्बे दिनों में बिल्कुल ना करें। कोई गलत मित्र है, लेन देन में सावधानी रखें, लेकिन विवाह का रिश्ता पक्का होने का पूरा योग अवश्य यहाँ पर दिख रहा है। अब अगली और अंतिम राशि, चौथी राशि, चौथा लग्न कौन सा है? मकर लग्न। मकर लग्न की कुंडली या मकर राशि है, चंद्र कुंडली देखें, दस का अंक लिखा हुआ होगा पहले भाव में, या मकर लग्न है तो पहले भाव में दस का अंक लिखा हुआ होगा और सप्तम भाव में चार का अंक लिखा हुआ होगा। ऐसी स्थिति में मकर राशि हो चाहे मकर लग्न हो, इनके लिए भी शुभ योग है। नब्बे दिन अच्छे हैं, नब्बे से कुछ एक दो दिन ज़्यादा ही हैं। तो यहाँ विवाह का रिश्ता पक्का होने का पूरा योग बनता है। कहीं से रिश्ता आ रहा है तो ध्यान देवें, और आप भी कहीं रिश्ते की बातचीत करेंगे। यदि माता-पिता इस वीडियो को देख रहे हैं और संतान की राशि इन चार राशियों में से कोई एक राशि है तो संतान के बारे में सोचें। कहीं से रिश्ता आ रहा है तो माता-पिता भी ध्यान जरूर देवें। अब मकर राशि मकर लग्न है तो सप्तम में मंगल सप्तम में ही आ जाएगा। सप्तम स्थान में नीच का मंगल, पहले से ही शादीशुदा हैं, शादी हो चुकी है, कहने का तात्पर्य। तो ऐसी स्थिति में वैवाहिक जीवन पर ध्यान देवें, पत्नी से प्रेम बनाए रखें तो यहाँ पर अच्छी स्थिति रहेगी। पत्नी से अगर झगड़ा करेंगे जिनकी मकर राशि मकर लग्न है तो समस्या बढ़ सकती है। और विवाह का रिश्ता कहीं से आ रहा है लेकिन जिनकी मकर राशि मकर लग्न है, नीच का मंगल है सप्तम भाव में गोचर में, अगर वे ध्यान नहीं देंगे या परिवार में किसी प्रकार का क्लेश करेंगे या चिड़चिड़ापन करेंगे तो फिर वहाँ रिश्ता होना थोड़ा मुश्किल भी हो जाएगा। तो इस बात पर भी ध्यान दें। सप्तम मंगल आ रहा है, योग जरूर बनाएगा, रिश्ते भी आएंगे, लेकिन आप आनाकानी करेंगे तो फिर दिक्कत बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर थोड़ी सी आपको सावधानी यह भी रखनी है। सप्तम भाव में मंगल आएगा तो जिनको पेट से संबंधित समस्या है, शारीरिक समस्या है, वे थोड़ा सा ध्यान जरूर देवें। हालांकि मंगल की लग्न पर उच्च दृष्टि है, इससे शरीर ज़्यादा खराब नहीं होगा, लेकिन फिर भी सप्तम भाव में मंगल आ गया है तो बाजार का भोजन सेवन इस समय में हो सके जहाँ तक कम करें। स्वास्थ्य पर ध्यान देवें। दौड़ भाग में कोई दौड़ भाग का काम कर रहे हैं तो ध्यान देवें। व्यापार में कोई नया बदलाव कर रहे हैं तो ध्यान देवें। पार्टनरशिप कर रहे हैं तो ध्यान जरूर देवें। पार्टनर से सावधानी रखें या पार्टनर से हिसाब किताब साफ सुथरा रखेंगे तो अच्छी स्थिति रहेगी। और शादी हो चुकी है, मकर राशि मकर लग्न है तो पत्नी से भी प्रेम बनाए रखें, या कोई महिला है तो पति से प्रेम बनाए रखेंगे तो यह स्थिति ठीक रहेगी। तो कुल मिलाकर चार राशियों और चार लग्नों के बारे में आपने आज जानकारी सुनी। वीडियो पसंद आया हो तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।